Reliability of test में जो पहला एविडेंस हम रिलायबिलिटी के लिए कलेक्ट करते हैं वो Test-Retest Reliability है। और देखिए इसके नाम से वाज़ेह है कि टेस्ट होगा और फिर वही दोबारा रीटेस्ट लिया जाएगा। मसलन आपने एक क्वेश्चनेयर बनवाया, आपने वो क्वेश्चनेयर, मैं मिसाल को सादा रखने के लिए कह रहा हूँ कि एक शख्स से फिल करवाया, आपका सैंपल एक आदमी था सिर्फ, आपने उससे वो फिल करवाया और फिर चंद दिन ठहर के दोबारा वही दिया क्वेश्चनेयर उसको और फिर फिल करवा लिया। दोनों एग्जीक्यूशंस में, यानी पहली दफ़ा देने में और दूसरी दफ़ा देने में, उसने जो सवालों के जवाबात दिए वो आपस में जितने मिलते होंगे, एक जैसे होंगे, उतना हम कहेंगे कि उसकी टेस्ट रिलायबिलिटी ज़्यादा है। अच्छा, इसमें अगेन देखिए, मसलन मैंने लिकर्ट स्केल को इस्तेमाल किया था और क्वेश्चनेयर बनाया था लोगों की लाइकनेस टूवर्ड्स क्रिकेट को चेक करने के लिए, लोग क्रिकेट को कितना पसंद करते हैं। अब पहले सवाल के जवाब में पहली दफ़ा जब दिया तो let's say किसी शख्स ने नंबर फोर को सर्कल कर दिया, जब मैं उसको वो दोबारा दूं और वो दोबारा फोर को ही सर्कल करे तो मैं कहूँगा कि उसका जवाब कंसिस्टेंट है Test-Retest में। इसका मतलब है जो जवाब उसने पहली दफ़ा दिए थे सवालों के, दूसरी दफ़ा जब दिया जाए तो फिर वो वही जवाबात दे दे तो हम कहेंगे कि ये हंड्रेड परसेंट कंसिस्टेंट है। ठीक है, ये एक सिर्फ मिसाल मैंने आपके लिए रखी थी आपको ये बात समझाने के लिए। लेकिन जब हम एक्चुअल डाटा कलेक्शन में जाते हैं तो एक टेस्ट एक आदमी को नहीं दिया जाता, एक टेस्ट बहुत सारे लोगों को दिया जाता है। उन वो सब लोग अपनी अपनी मर्ज़ी से जवाब देते हैं। उसके बाद उन जवाबों की के बुनियाद पे हम उनका स्कोर निकाल लेते हैं और फिर वही दोबारा टेस्ट उनको एक ख़ास वक्त के बाद देते हैं। यहाँ जो लफ्ज़ मैं ख़ास वक्त यूज़ करता हूँ इससे मुराद ये है कि देखिए, अगर आज आपको कोई टेस्ट दिया जाए तो आप जो जवाब देंगे वो जवाब आपको कितनी देर तक याद रह जाते हैं। आपकी मेमोरी में वो चार घंटे, पाँच घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ़्ता रह लेंगे। इसके बाद आप को याद नहीं रहता कि आपने कौन कौन से जवाब दिए थे। फिर अगर इस इस वक्फे के बाद जिसमें आप वो पहले जवाबात आपकी मेमोरी से निकल गए हों, दोबारा उस वक्फे के बाद आपको टेस्ट दिया जाए और दोबारा आप उसके ऊपर फिर से जवाबात दें और आपके पहले जवाबात का टोटल स्कोर, यानी दस आइटम थे तो दस का टोटल स्कोर और दूसरी दफ़ा जो आपने जवाब दिए उनका टोटल स्कोर एक जैसा आएगा, तो मैं कहूँगा कि आपके जवाबात जो हैं वो कंसिस्टेंट हैं।
लिहाजा इसमें टाइम स्पैन अहम चीज़ है। पहली एग्जीक्यूशन ऑफ टेस्ट और जब रीटेस्ट किया जाए तो उसके दरमियान का वक्त जो है ये इम्पॉर्टेंट है, और ये वक्त टेस्ट की नौइयत पे डिपेंड करता है। मिसाल के तौर पे अगर मैं टेस्ट एंजाइटी पे रिसर्च कर रहा हूँ और उसका टूल बनाया है तो टेस्ट एंजाइटी बहुत तेज़ी से बदलती है। मतलब टेस्ट से चंद घंटे पहले कुछ और होगी, टेस्ट से दस घंटे पहले कुछ और होगी, टेस्ट से दो दिन पहले कुछ और होगी। तो इसमें जो एक एग्जीक्यूशन और दूसरी एग्जीक्यूशन यानी टेस्ट और रीटेस्ट के दरमियान का वक्फा है वो बहुत लंबा करेंगे तो वो चीज़ इंसान में बदल जाती है उसकी मेयार। लेकिन अगर मैं लोगों का एटीट्यूड मेजर कर रहा हूँ, रवैया देखना चाहता हूँ, तो एटीट्यूड जो है वो तो महीनों के हिसाब से नहीं बदलता। मैं आपकी किसी चीज़ के लिए, पढ़ाई के लिए मोटिवेशन देखना चाहता हूँ तो वो मोटिवेशन शॉर्ट पीरियड में नहीं बदलती। सो आप उसके लिए वक्फ़ा लंबा रख सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए वक्फ़ा दरमियान में छोटा रखना पड़ता है। सो इस तरह के चैलेंजेस हैं, लेकिन बुनियादी तसव्वुर क्या है कि एक टेस्ट लिया जाए या कोई क्वेश्चनर फिल करवाया जाए, फिर कुछ वक्फ़ा दे के दोबारा वही फिल करवाया जाए और आपके दोनों दफ़ा के जवाबात में आपस में रिलेशनशिप निकाला जाए। अगर वो रिलेशनशिप स्ट्रांग होगा तो हम कहेंगे कि इस टेस्ट में Test-Retest Reliability ज़्यादा है, यानी पहली दफ़ा जो जवाब दिए दूसरी दफ़ा भी अगर वही जवाब दिए तो मैं इससे ये इन्फर करूँगा कि आपके रिस्पॉन्सेज में स्टेबिलिटी है। सो Test-Retest बुनियादी तौर पे स्टेबिलिटी का मेयर है। और मेयर इस्तेमाल कैसे करते हैं? पहली दफ़ा टेस्ट दिया, फिर दूसरी दफ़ा वही सेम टेस्ट दूसरी दफ़ा दिया, दोनों दफ़ा के स्कोर्स के दरमियान रिलेशनशिप निकाला। अगर वो ज़्यादा आएगा तो हम कहेंगे Test-Retest Reliability ज़्यादा है, अगर वो कम आएगा तो हम कहेंगे Test-Retest Reliability कम है। इसकी ये मिसाल देखिए कि छः स्टूडेंट्स थे, हमने उनको एक टेस्ट पहली दफ़ा दिया। अब स्टूडेंट नंबर वन ने पहली दफ़ा 75 स्कोर किया और दूसरी दफ़ा उसने उसमें 78 स्कोर किया। उसका स्कोर सेम नहीं है, आप देखिए। अब इसमें इस तरह स्टूडेंट टू को देख लें। अब आप उससे पहली दफ़ा 50 स्कोर किया था, दूसरी दफ़ा 62, यानी इनके स्कोर बदल रहे हैं। लेकिन अगर मैं उनकी पोजीशंस को चेक करना चाहूँ तो देखिए पोजीशंस बहुत सारों की वही हैं जो पहली दफ़ा थी। मसलन तीसरे नंबर पे जो स्टूडेंट है वो जब पहली दफ़ा उसको टेस्ट दिया था तो उसका स्कोर 93 आया था, वो अपने ग्रुप में नंबर वन पे था, फर्स्ट था, उसका रैंक ऑर्डर वन था। दूसरी दफ़ा उसका स्कोर 91 आया, 93 नहीं आया, लेकिन अब भी उसका रैंक वही है जो पहले था, फर्स्ट है वो। तो मैं क्या करता हूँ, छः लोगों को फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन की उसमें टेस्ट दिया, उनके स्कोर्स को नोट कर लिया और उनका रैंक निकाल लिया, फर्स्ट कौन है, सेकंड कौन है, थर्ड कौन है, फोर्थ कौन है।
दोबारा वही टेस्ट दिया कुछ देर के बाद, फिर उनका स्कोर लिखा और फिर उनको रैंक कर लिया। तो जिनको दो को मैंने रेड कलर में कर रखा है, आप देखिए सिर्फ इनका रैंक चेंज हुआ है दोनों एडमिनिस्ट्रेशन में, बाकी लोगों का रैंक जो है वो मोर और लेस उतना ही है जितना पहले था, सेम रैंक है। अब मैं इन रैंक ऑर्डर्स के दरमियान, यानी जो रैंक निकालें रॉ स्कोर में नहीं, इन रैंक्स के दरमियान रिलेशनशिप निकालता हूँ फॉर्मूले से। ये रिलेशनशिप जितना स्ट्रांग आएगा उतना ही हमारा टेस्ट जो है उसके अंदर Test-Retest Reliability बेहतर है। दूसरे लफ्ज़ों में हमारा टेस्ट स्टेबल मेजर्स जनरेट करता है और स्टेबिलिटी जो है टूल की वो एक रिलायबिलिटी का एक अहम सतून है, एक अहम मेजर है। आपके टूल को स्टेबल होना चाहिए, तो हम हमें इससे ये इंश्योर होता है कि आपका टूल लोगों में मौजूद करेक्टरिस्टिक को एक स्टेबल तरीके से मेजर करता है। सो, इस तरीके से आप उनके मुख्तलिफ, और ज़रूरी नहीं कि हम दो एडमिनिस्ट्रेशन करें, तीन दफ़ा भी कर सकते हैं। सो, आप कम अज़ कम दो दफ़ा एक टेस्ट को री एडमिनिस्टर, एक दफ़ा एडमिनिस्टर करते हैं, एक दफ़ा री एडमिनिस्टर करते हैं, लोगों के रॉ स्कोर्स को रैंक्स में कन्वर्ट करते हैं और रैंक्स के दरमियान रिलेशनशिप निकालते हैं, और रिलेशनशिप की वैल्यू हमेशा ज़ीरो और वन के दरमियान आएगी। माइनस वन से वन भी कह सकते हैं आप। ज़ीरो का मतलब है जब पहली दफ़ा के रैंक दूसरी दफ़ा के रैंक से बिल्कुल बदल जाए, और अगर रैंक्स आपस में किसी हद तक मैच करते हों तो उतनी ज़्यादा उसका कोरिलेशन निकलता है। जितना वन के करीब आएगा उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव रिलेशन है, जितना माइनस वन के करीब आएगा उतना स्ट्रॉन्ग लेकिन नेगेटिव रिलेशन है, और जब ज़ीरो के करीब आता है तो इसका मतलब है कोई रिलेशनशिप नहीं पाया जाता। सो इस तरीके से आप Test-Retest Reliability find out करते हैं। अब Test-Retest Reliability के अंदर दो क्वेश्चंस लोग अक्सर करते हैं इसके बारे में। एक तो देखिए, और ये फैक्चुअली करेक्ट भी है, एक्सपोजर इफेक्ट, यानी वो कहते हैं कि एक टेस्ट आपने दिया किसी को और जब आप वही टेस्ट दोबारा देते हैं, चाहे वक्फा दरमियान में कर लीजिए, जब आप दोबारा टेस्ट देते हैं तो टेस्ट का एक्सपोजर इटसेल्फ असरअंदाज होता है आपके रिजल्ट पे। सो ये जो एक्सपोजर इफेक्ट है ये रिलायबिलिटी को अननेसेसरीली बढ़ा देता है। एक्सपोजर से मुराद ये है, फ़र्ज़ कर लीजिए एक टेस्ट आपने आज दिया, उस आता आपको नहीं था वो कुछ भी, लेकिन जब आप वही टेस्ट दोबारा देते हैं उतनी तैयारी के साथ, उसी माइंडसेट के साथ जिससे पहले दिया था, कोई और तैयारी नहीं की, जब आप सेम टेस्ट दोबारा पढ़ते हैं तो आपको वो रिलेटिवली करने में आसानी फील होती है। इसका हल ये है कि आप दो एग्जीक्यूशन, यानी पहली दफ़ा टेस्ट देने और दूसरी दफ़ा टेस्ट देने के दरमियान एक्सपोजर इफेक्ट को कम करने के लिए टाइम ड्यूरेशन को बढ़ा दें, उन दरमियान वक्फा ज़्यादा कर दें, ताकि वो जो एक्सपोजर का इफेक्ट हो रहा था वो कम हो जाए। उसके उसमें भी Test-Retest Reliability बेहतर हो जाती है, और इसको हैंडल करने के दूसरे तरीके हैं उन पे भी हम इसके बाद बात करते हैं उनमें।